Hello everyone, I welcome you all at Pathfinder platform. Pathfinder platform में आपका स्वागत है। आज के इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल फिगर samrat mihir bhoj महान के बारे में समझेंगे। देखिए, अभी इनसे रिलेटेड एक कंट्रोवर्सी भी है। पहले मैं आपको कंट्रोवर्सी के बारे में बता दूं कि यहाँ आप haryana के अंदर देखेंगे तो Kaithal नाम का डिस्ट्रिक्ट है। Kaithal नाम के डिस्ट्रिक्ट में इनकी मूर्ति का अनावरण करा गया है। अब यहाँ पर इस मूर्ति का अनावरण करते वक्त इनके नाम के आगे गुर्जर लिखा हुआ है और इससे Rajput समुदाय बहुत ही खफा है, बिकॉज Rajput समुदाय मानता है कि ये राजा जो है वो उनकी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। और आप यहाँ पर देखेंगे वहीं गुर्जर कम्युनिटी भी ये मानती है कि नहीं नहीं, ये राजा जो है वो हमारी कम्युनिटी के हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं local BJP leaders ने इसके अंदर ये कहा है कि आपको यहाँ पे गुर्जर नहीं लिखा, लिखना चाहिए था, क्योंकि कंट्रोवर्सी है कि ये गुर्जर के हैं, गुर्जर के हैं या फिर ये Rajput समुदाय से बिलोंग करते हैं, तो आपको यहाँ पे Hindu Samrat यहाँ पर लिख देना चाहिए था। तो इस टाइटल से इनको अभी दिक्कत हो रही है। आप यहाँ पर देख भी सकते हैं कि यहाँ पर एक तरह से एक संग्राम छिड़ गया है, एक युद्ध छिड़ गया है Rajput और Gurjars के बीच में। हम ये भी समझेंगे कि हिस्ट्री इसके बारे में क्या कहती है, हिस्ट्री क्या बोलती है कि mihir bhoj Gurjar थे कि प्रति, अ, गुर्जर थे कि फिर Rajput थे, ये हम इसके अंदर समझेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं 35 local leaders जो हैं haryana के अंदर, उन्होंने रेजिग्नेशन भी दे दिया है इस बात पर कि भाई अगर सरकार इसके आगे गुर्जर लिखेगी, इस आ, महा-, महाराज के आगे अगर गुर्जर लिखेंगी तो हम यहाँ पर इस्तीफा देने के लिए राजी हैं। यहाँ पर ये कहते हैं कि यहाँ पर Hindu Samrat आपको लिखना चाहिए था गुर्जर की जगह, जिससे कि ये चीज न्यूट्रल रहती। अब यहाँ पर एंट्री हो गई है हाई कोर्ट की भी, और हाई कोर्ट ने भी haryana सरकार से कहा है कि देखिए आप लॉ एंड ऑर्डर्स के अंदर मेंटेन करके रहें। और यहाँ पे हरिया-, haryana सरकार से ये पूछा भी गया है कि जब ये चीज़ अभी तक डिसाइड नहीं थी तो क्यों ना हम इस प्रतिमा का अनावरण रोक दें, इस तरह से हाई कोर्ट के द्वारा कहा गया है। पूरा इस वीडियो के बारे में हम पूरी इस कंट्रोवर्सी के बारे में समझेंगे, हम Raja Mihir Bhoj के बारे में भी समझेंगे। But before that I want to let you know that Pathfinder आपके लिए एक उड़ान बैच लेकर आया है। This batch is very very important because ये आपको बहुत सारे फीचर्स प्रोवाइड कर रहा है, जिसके अंदर 900 प्लस आवर्स का लाइव क्लास रहेगा, मेंस टेस्ट सीरीज रहेगी, प्रीलिम्स टेस्ट सीरीज रहेगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं live answer writing, live notes making class classes भी होंगी। इसी के साथ साथ कॉम्प्रेहेंसिव कवरेज यहाँ पर सिलेबस का किया जाएगा, फ्री मेंस मेंटरशिप प्रोवाइड करी जाएगी, टॉपर्स का आपको इंटरेक्शन कराया जाएगा और वेल प्लान शेड्यूल के अंदर प्रिपरेशन कराया जाएगा। ये सभी 7,999 रुपीज़ के अंदर है। ये बहुत ही अफोर्डेबल फीस है और सस्टेनेबल नहीं है, इसलिए 35% इसके अंदर हाइक हो रहा है जुलाई 31 से। मैं चाहूँगा कि मेरे सारे स्टूडेंट्स अभी इस, अ, बैच को सब्सक्राइब करें, जिससे कि फीस हाइक से आप इसके अंदर बच जाएं। इसी की तरह उड़ान जीएस और ऑप्शनल कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी यहाँ पर आप ले सकते हैं, जो आपको बहुत ही सस्ता सिर्फ 14,999 रुपीज़ के अंदर मिलेगा, जिसके अंदर आप देख सकते हैं ये सारे एजुकेटर्स अपने अपने ऑप्शंस यहाँ पर आपको पढ़ाएंगे। इसी तरह से ऑप्शनल कार्निवाल भी अभी चल रहा है और बहुत सारे ऑप्शनल हम यहाँ पर लॉन्च कर रहे हैं at a very very affordable price.
यहाँ पर आप देखें कि एनसीईआरटी की फाउंडेशन बैच भी है, NCERT foundation plus comprehensive batch भी आप ले सकते हैं, ये कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं, या फिर एनसीईआरटी का अलग से फाउंडेशन बैच भी ले सकते हैं। This batch is going to start from the seventh August और इसका फीस भी सिर्फ और सिर्फ four thousand nine hundred ninety nine rupees रहेगा। तो चलिए अब हम समझते हैं कि mihir bhoj कौन थे। Raja Mihir Bhoj के बारे में हम समझते हैं। नौवीं शताब्दी के ये एक राजा हैं और बहुत ही एम्बिशियस और सक्सेसफुल रूलर यहाँ पर रहे हैं। इनकी जो डायनेस्टी है उसका नाम है गुर्जर प्रतिहारास और ये नाम ही एक तरह से कंट्रोवर्शियल नाम है, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इनका जब आ, इनका इनके टाइम पर जो गुर्जर प्रतिहारास थे वो एक अलग ही हाइट पर पहुंच गए थे। अगर आप देखेंगे नर्मदा रिवर से लेकर सतलज रिवर तक, नर्मदा रिवर से लेकर सतलज रिवर तक इनका पूरा का पूरा इन्होंने कैप्चर कर रखा था। और बंगाल जो है, बंगाल तक इनका पूरा का पूरा ईस्ट के अंदर अगर आप देखेंगे तो बंगाल तक इनका साम्राज्य फैला हुआ था। यहाँ पर आप देख सकते हैं हिल ऑफ माउंटेन्स, यहाँ पर भी इन्होंने पूरा का पूरा अपना वर्चस्व कायम कर रखा था। और Uttar Pradesh के अंदर एक इटावा इटावा नाम का डिस्ट्रिक्ट है, उसके अंदर भी इनका अभी आप देखेंगे उस समय वर्चस्व था, राइट। अब मैं आपको यहाँ पे एक ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल के बारे में बताता हूँ। देखिए तीन डायनेस्टी यहाँ पे थी, राष्ट्रकूटास, पालास और गुर्जर प्रतिहारास, ठीक है। ये तीन डायनेस्टी अगर आप देखेंगे तो आपस के अंदर ही लड़ रही थी एक पर्टिकुलर एरिया के लिए, that is Kannauj के एरिया के लिए लड़ रही थी। अब कन्नौज के बारे में आपको बता दूं तो ये बहुत ही फर्टाइल प्लेन है, because यहाँ से गंगा रिवर जाती है और बहुत सारी गंगा रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज हैं वो भी यहाँ से पास होती है। इवन यमुना नदी भी इसके आसपास से ही जाती है। तो एक बहुत ही फर्टाइल जोन कन्नौज हो गया था और हर कोई जो था वो कन्नौज के ऊपर कैप्चर करना, कन्नौज को कैप्चर करना चाहता था। और यहाँ पर इन तीन डायनेस्टीज के बीच में, बड़ी डायनेस्टी पालास, गुर्जर प्रतिहाराज और राष्ट्रकूटास के बीच में एक स्ट्रगल होता है, जिसको फेमसली हिस्ट्री के अंदर बोला जाता है ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल। अब आप यहाँ पर देखिए ट्राइपार्टाइट स्ट्रगल के अंदर आप देखेंगे Gurjar Pratiharas under the under the rule of Mihir Bhoj बहुत सक्सेसफुल रहते हैं और कन्नौज को काफी समय तक ये रूल करते हैं। आप यहाँ पर ये देख सकते हैं इस लड़ाई के अंदर ये राष्ट्रकूटास से बहुत सारे एरिया जैसे मालवा, गुजरात, ये भी यहाँ पर छीन लेते हैं Raja Mihir Bhoj. इसलिए इनको एक महान राजा बोला जाता है कि इन्होंने बहुत एरिया अपना जो था वो बहुत एरिया इसके अंदर बढ़ा दिया था। अब मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि राजा भोज जो थे वो विष्णु के, लॉर्ड विष्णु के डिवोटी थे और अपने आप को उन्होंने एक टाइटल दिया था आदिवराह, ठीक है। इनके जो अपोनेंट्स थे वो भी इनको आदिवराह बोलते थे और इनके सपोर्टर्स थे वो भी इनको आदिवराह बोलते थे, क्योंकि ये विष्णु के बहुत बड़े एक डिवोटी थे। अब देखिए यहाँ पर जो वराह है, यहाँ पर आपको मैं बताना चाहता हूँ ये एक तरह से दस अवतार में से, विष्णु के दस अवतार में थे, तीसरा अवतार था, जिसके अंदर विष्णु ने एक वाइल्ड बोर के रूप में, लॉर्ड विष्णु ने एक वाइल्ड बोर के रूप में यहाँ पर जन्म लिया था और धरती को एक तरह से समुद्र के अंदर से निकालकर अपनी टस्क के ऊपर रख लिया था। तो इसी से इंस्पायर होके इनको, क्योंकि विष्णु के बहुत बड़े डिवोटी थे, इनको आदि वराह यहाँ पर बोला जाता है।
अब मैं कंट्रोवर्सी के बिल्कुल कोर के अंदर आता हूँ। कंट्रोवर्सी के कोर के अंदर ये नेम है गुर्जर और प्रतिहाराज, ठीक है, गुर्जर प्रतिहाराज डायनेस्टी जिसके mihir bhoj राजा थे। अब यहाँ पे जो गुर्जर वर्ड है, गुर्जर वर्ड है तो गुर्जर एक तरह से एक नोमेडिक ट्राइब है एंशिएंट इंडिया की, जो राजस्थान और गुजरात रीजन के अंदर है। और ये कहते हैं कि ये mihir bhoj जो है वो हमारे राजा हैं। इसी तरह से प्रतिहाराज जो है वो एक तरह से Rajput डायनेस्टी जो है, Rajput जो, अ, कम्युनिटी है उसकी एक ब्रांच मानी जाती है प्रतिहारा। तो प्रतिहारा क्योंकि यहाँ पे नाम लिखा हुआ है तो Rajput बोलते हैं कि ये हमारे रूलर थे, ये हमारे राजा थे। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इनके डिसिडेंट्स की, ठीक है। इनके डिसिडेंट जो हैं कुंवर अरुण उदय सिंह परिहार, उन्होंने ऐसे बोला कि एक्चुअली ये हम जो हैं वो Rajput क्लन से ही बिलोंग करते हैं, बट यहाँ पर ये जो गुर्जर वर्ड आया है, गुर्जर वर्ड इसलिए आया है क्योंकि गुजरात को उन्होंने जीत लिया था। जैसे मैंने आपको बताया राष्ट्रकूटास से उन्होंने गुजरात छीन लिया था, तो क्योंकि गुजरात को जीत लिया था इसलिए उनको गुजरा अधिपति इसके बोलते थे, गुजेश्वर इनको बोलते थे, गुर्जर अधिवारा, इस तरह के नाम इनको दिए गए थे, ठीक है। तो ये ऐसे बोलते हैं कि इन्होंने इवन प्रधानमंत्री मोदी को चिट्ठी भी लिखी थी कि Rajput की हिस्ट्री जो है उसको डिस्टॉर्ट करना बंद करे, ऐसा डिसिडेंट जो है इनके mihir bhoj के वो बोलते हैं। अब यहाँ पे हिस्टोरियंस का क्या व्यू पॉइंट है ये भी हमको समझना इंपॉर्टेंट हो जाता है। हिस्टोरियंस में से एक प्रोफेसर शा-, शांता रानी शर्मा जो हैं, शांता रानी शर्मा, ये इस तरह से बोलते हैं कि हम अगर इंस्क्रिप्शंस में देखें प्रतिहारास का तो कहीं भी गुर्जर से कोई भी एसोसिएशन यहाँ पर देखने को नहीं मिला है, ठीक है। और अगर हम देखें तो इनको अरब लोग जो थे, अरब लोग इनके बहुत बड़े दुश्मन थे और अरब वर्सेस प्रतिहारास होता रहता था, ठीक है। और यहाँ पे अरब जो लोग थे वो उनको लॉर्ड ऑफ गुजर बोलते थे। लॉर्ड ऑफ गुजरात इसलिए बोलते थे क्योंकि ये गुजरात के रूलर थे, ठीक है। गुजरात इन्होंने कैप्चर कर रखा था, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया। और यहाँ पे प्रोफेसर शांता रानी शर्मा ने ये भी बोला है कि गलाका इंस्क्रिप्शन के अंदर हम जाएं तो इनकी तो गुजर से लड़ाई होती थी। इनके जो नागभट्ट फर्स्ट जो डायनेस्टी के जो रूलर थे, ना-, नागभट्ट, ना, नागाभट्ट फर्स्ट, उन्होंने गुजर्स को हराया हुआ है। बट वहीं अगर हम देखें राजीव लोचन नाम के हिस्टोरियंस जो हैं चंडीगढ़ पंजाब यूनिवर्सिटी के, वो कहते हैं कि गुर्जर प्रतिहारास ग्रुप जो है वो दोनों ही mihir bhoj से लिंक्ड हैं। एक्चुअली गुर्जर जो है वो एक नोमेडिक ट्राइब है एंशिएंट इंडिया का, जैसे मैंने आपको बताया, ये इस तरह से बोलते हैं। और ये माना जाता है कि mihir bhoj जो थे वो इसी ट्राइब के थे। बट mihir bhoj क्योंकि उस वक्त हर कोई जो भी राजा होता था अपने आप को क्षत्रिय कहलाना बहुत पसंद करता था, राइट। तो क्षत्रिय स्टेटस के लिए उन्होंने प्रतिहारा नाम इसके अंदर ऐड कर लिया, राइट। इस तरह से यहाँ पर बोल रहे हैं ये डायनेस्टी के रूलर्स ने प्रतिहारा नाम इसके अंदर ऐड कर लिया। How it is also believe that he claim Kshatriya status for himself. The Pratihara branch of dynasty was linked to the Rajputs. It was considered that only Kshatriya could become a king, क्योंकि पहले ऐसा माना जाता था कि सिर्फ क्षत्रिय किंग बनता है, तो उन्होंने इस तरह से प्रतिहारा नाम इसके अंदर ऐड कर लिया। इनके जो डिसिडेंट्स, इनके जो, अ, एंसेस्टर्स थे, उन्होंने इस तरह से अपना नाम यहाँ पर ऐड कर लिया, जिससे कि इनको क्षत्रिय स्टेटस मिल जाए।
तो ये पूरे कंट्रोवर्सी के बारे में यहाँ पर बोला जाता है। अब देखिए हाई कोर्ट जो है उसके अंदर एक पिटीशन फाइल की गई haryana के रेजिडेंट के द्वारा और उन्होंने बोला कि देखिए यहाँ पर दंगे भड़कने की संभावना हो सकती है, यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर जो होता है वो आ, उसको खतरा हो सकता है, तो स्टेट को मेंटेन करना चाहिए लॉ एंड ऑर्डर। इसके लिए haryana कोर्ट कुछ अपनी तरफ से बोले। तो haryana कोर्ट ने इसके अंदर जो ये जो पिटिशनर है उन्होंने कहा है कि देखिए एक पैनल ऑफ एक्सपर्ट बनना चाहिए जिससे ये क्लियर हो जाए कि samrat mihir bhoj आखिर किस कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं, जिससे कि जो डिसइंफॉर्मेशन और कंफ्लिक्ट वाली सिचुएशन आ रही है वो यहाँ पर नहीं बने रहे। इसी तरह से haryana की जो हाई कोर्ट है, ठीक है, पंजाब एंड haryana हाई कोर्ट, उन्होंने ये कहा है गवर्नमेंट से कि आपको लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रखना है और जल्दी से जल्दी इस इशू को सॉर्ट आउट करना है। तो that's all for today's class. Thank you so much for listening me. I hope you enjoy this lecture. आपको पूरा पूरा टॉपिक समझ में आ गया होगा। Please share this video widely, please like and please subscribe our channel also. Thank you so much. Bye bye, take care and have a nice day.